नमस्कार, मैं प्रज्ञा धरधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। आज से Chhath Puja शुरू हो रही है। यूपी बिहार समेत राजधानी दिल्ली में भी Chhath Puja की तैयारियां की गई है। शहर में कई जगहों पर घाट तैयार किए गए हैं और पंडाल सजाए गए हैं। इस बीच दिल्ली सरकार ने बड़ा फैसला किया है। एक्साइज विभाग ने घोषणा की है कि Chhath Puja के दिन दिल्ली में ड्राई डे रहेगा, यानी उन्नीस नवंबर रविवार को दिल्ली में सभी शराब की दुकानें बंद रहेंगी। बता दें कि Chhath Puja के दिन शराब की दुकानें बंद करने की कांग्रेस पार्टी ने मांग की थी। मध्य प्रदेश में शुक्रवार को राज्य की सभी दो सौ तीस विधानसभा सीटों के लिए मतदान हुई है। शुक्रवार को यानी कि आज राज्य के मतदाता तय करेंगे कि इस बार उन्हें किसकी सरकार चाहिए। हालांकि मध्य प्रदेश का चुनावी माहौल इस बार कई रंग बदला हुआ है, जिसमें मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले ही माना जा रहा था कि बीजेपी चुनाव जीतने के बाद भी शिवराज सिंह चौहान को राज्य का मुख्यमंत्री नहीं बनाएगी। उसी मध्य प्रदेश में चुनाव प्रचार खत्म होने तक चौहान ने अपना पक्ष रखा है। बॉलीवुड के सल्लू भाई सलमान खान की लेटेस्ट रिलीज फिल्म Tiger 3 को रिलीज हुए पांच दिन पूरे हो चुके हैं। सलमान खान की ये फिल्म दिवाली के मौके पर रिलीज हुई। मेकर्स को त्योहार के मौके पर फिल्म को रिलीज करने का भरपूर फायदा मिला। संकल्पिक की एक रिपोर्ट के मुताबिक Tiger 3 ने एडवांस बुकिंग के जरिए फर्स्ट डे के करीब चार लाख बासठ हजार तीन सौ सत्ताईस टिकट बेचते हुए बारह दशमलव चार तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी। बंगाल की खाड़ी में बना गहरा दबाव शुक्रवार को चक्रवाती तूफान में बदल गया और अब यह सुंदरबन से होते हुए बांग्लादेश के तट से टकराएगा। इस चक्रवाती तूफान के असर से भारत में कई जगह भारी बारिश हो सकती है। जब यह चक्रवाती तूफान बांग्लादेश के तट से टकराएगा तो उस दौरान 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। भारतीय मौसम विभाग ने यह जानकारी दी है। मौसम विभाग के अनुसार चक्रवाती तूफान मिथिला सत्रह नवंबर की रात या फिर अठारह नवंबर की सुबह बांग्लादेश के तट से टकराएगा। इस चुनावी मौसम में सोशल मीडिया पर कई पुराने और फर्जी वीडियो भी शेयर किए जा रहे हैं। किसी नेता को खदेड़े जाने का एक वीडियो भी काफी वायरल हो रहा है। इसमें कुछ लोग भारी सिक्योरिटी से घिरे और गले में भगवा गमछा डाले एक शख्स को दोहराते हुए दिखाई देते हैं। वायरल वीडियो के की फ्रेम्स को रिवर्स सर्च करने पर हमें यूट्यूब पर इसका लंबा वर्जन मिला। इसे नंदी घोषणा टीवी नामक यूट्यूब चैनल पर उनतीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को वीडियो में एक जगह हमें एबीपी के लोगो वाला माइक दिखता है। इन जानकारियों की मदद से कीवर्ड सर्च करने पर हमें एबीपी आनंद की उनतीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को छपी एक रिपोर्ट मिली। सीपीसीबी के मुताबिक दिल्ली में ओवरऑल एक्यूआई लेवल तीन सौ छियासी से चार सौ चार बना हुआ है। वहीं नोएडा में यह तीन सौ सड़सठ के आसपास है। दिल्ली के आनंद विहार की बात की जाए तो यहां का एक्यूआई लेवल चार सौ तेरह से चार सौ अड़तालीस तक बना रहा। फिलहाल दिल्ली की हवा जहरीली बनी हुई है और फिलहाल दिल्ली में बाईस तारीख तक बारिश की संभावना नहीं है। ऐसे में निकट भविष्य में दिल्ली एनसीआर वालों को प्रदूषण से छुटकारा मिलते हुए नजर नहीं आ रहा। झारखंड के पश्चिम सिंह भूमि के रहने वाले महादेव के साथ झारखंड के पंद्रह लोग भी टनल में फंसे हैं। सभी के सभी सुरक्षित हैं। न केवल महादेव बल्कि टनल में मौजूद सभी चालीस लोगों के परिजनों से उनकी लगातार बातचीत कराई जा रही है। टनल के भीतर मजदूरों के लिए लाइफलाइन बने चार इंच के पाइप की बदौलत न केवल पर्याप्त ऑक्सीजन मिल रही है बल्कि खाने पीने का सामान और जरूरत की दवाएं भी पहुंच रही है। रेस्क्यू अभियान का जायजा लेने दिल्ली से आए केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह ने भी इसी पाइप के जरिए भीतर फंसे मजदूरों से बातचीत करते हुए उनका हौसला अफजाई की। मजदूरों से बातचीत के बाद उन्होंने बताया कि भीतर सभी लोग सुरक्षित हैं।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के पीएम मोदी और भारत के लोगों के लिए संदेश पर केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि जब मैं कल रात बाइडेन से मिला था तो उन्होंने उन्हें अपनी शुभकामनाएं दी थी और उन्होंने इस तथ्य को स्वीकार किया कि जो देश पर्यावरण क्षरण रोकने के लिए प्रति जिम्मेदार नहीं थे वह देश सबसे अधिक प्रभावित होते हैं। गोयल ने कहा, मुझे लगता है कि यह एक बहुत बड़ा संदेश है। प्रधानमंत्री मोदी और भारत विभिन्न विश्व मंचों पर जो करते रहे हैं उसका बहुत बड़ा समर्थन है। यह स्पष्ट रूप से दर्शाता है कि जलवायु मुद्दों पर प्रधानमंत्री मोदी का निरंतर रुख दुनिया के साथ मेल खाता है और भारत और अमेरिका ने मिलकर काम करने का संकल्प लिया है। छठ महापर्व पर स्कूलों में योगदान देने को लेकर नाराज शिक्षकों को विभाग ने छुट्टी देकर खुश कर दिया है। बिहार शिक्षा विभाग की ओर से गुरुवार को पत्र जारी करते हुए जानकारी दी गई है कि उन्नीस और बीस नवंबर को छठ महापर्व को देखते हुए छुट्टी रहेगी। इन दो दिनों में शिक्षकों का योगदान नहीं होगा। ऐसे में जो शिक्षक बच जाएंगे उनका हर हाल में इक्कीस नवंबर को योगदान करा दिया जाएगा। हरियाणा में जहरीली शराब से हुई मौतों को लेकर प्रदेश की मनोहर लाल खट्टर सरकार विपक्ष के निशाने पर है। आम आदमी पार्टी ने गुरुवार को प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सुशील गुप्ता के नेतृत्व में यमुनानगर जिला सचिवालय के सामने धरना दिया। इस दौरान आप कार्यकर्ताओं ने बीजेपी जेजेपी की गठबंधन सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया। धरने में जहरीली शराब से मरे मृतकों के परिजनों को भी शामिल होने के लिए बुलाया गया था। बिहार का सबसे लोकप्रिय चार दिवसीय महापर्व छठ शुक्रवार को नहाय खाय के साथ शुरू हो गया। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने छठ के अवसर पर प्रदेश एवं देशवासियों को बधाई एवं शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि लोक आस्था का यह महापर्व आत्म अनुशासन का पर्व है, जिसमें लोग आत्मिक बुद्धि शुद्धि और निर्मल मन से अस्ताचल और उदयमान भगवान सूर्य को अर्घ्य अर्पित करते हैं। केरल सरकार ने शुक्रवार को कहा कि उसके द्वारा आयोजित पहली पर्यटन निवेशक बैठक से वैश्विक महामारी के बाद में युग में राज्य सरकार की यात्रा व आतिथ्य क्षेत्र की पहल को काफी बढ़ावा मिला है। केरल पर्यटन विभाग की ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार इस आयोजन में क्षेत्र के लिए पंद्रह हजार एक सौ सोलह दशमलव छह पांच करोड़ रुपए जुटाए गए। इसमें एक समझौता ज्ञापन भी शामिल है, जिसमें केरल पर्यटन ने दो सौ पचास करोड़ रुपए के हाउसबोट होटल प्रोजेक्ट के लिए तमारा लीजर एक्सपीरियंस के साथ हस्ताक्षर किए हैं। बेंगलुरु स्थित आतिथ्य समूह अलापुझा तथा कन्नूर जिलों में इस परियोजनाओं को आकार देगा। पीयूष गोयल सैन फ्रांसिस्को में एपीईसी शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए पहुंचे हैं। गोयल ने गुरुवार को एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग के स्वागत समारोह में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन से मुलाकात की थी। वहीं वहीं एपीईसी के इतर चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की मुलाकात पर केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि मैं अमेरिका और चीन के बीच हुई किसी भी चर्चा पर टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ। पड़ोसी मुल्क म्यांमार में सैनिकों के शिविर पर जुटा विरोधी समूह का कब्जा हो गया है। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बताया कि उसके बाद लगभग उनतीस और म्यांमार सैनिक मिजोरम भाग आए हैं। उनके साथ पीपुल्स डिफेंस फोर्स के साथ हाल ही में हुई गोलीबारी के कारण कुल चौहत्तर म्यांमार सैन्यकर्मी मिजोरम भागे गए थे। हालांकि इनमें से कई सैनिकों को वापस भेज दिया गया था। पुलिस महानिरीक्षक लाल बियाक थांगा ख्यांगते ने समाचार एजेंसी पीटीआई को बताया कि आज उनतीस और सैनिकों ने तियाऊ नदी के पास चम्फाई जिले के सैखू मफाई में पुलिस और असम राइफल से संपर्क किया। यह भारत और म्यांमार के बीच सीमा के रूप में कार्य करती है।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राजस्थान के केकड़ी विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे, जहां उन्होंने बीजेपी के समर्थन में प्रचार किया और कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। इस दौरान सीएम योगी ने जब बुलडोजर का जिक्र किया तो लोगों ने खूब तालियां बजाई। सीएम योगी ने कहा कि पहले यूपी में माफिया थे जिनके लिए हम बुलडोजर लाए थे, आज वहां पर अच्छे अच्छे माफियाओं की गर्मी शांत हो गई है। सीएम योगी की बात सुनकर सभा में आए लोगों ने खूब तालियां बजाई। मध्य प्रदेश में आज विधानसभा चुनाव 2023 के लिए मतदान चल रहा है। इसी बीच प्रदेश में वोटिंग करने को लेकर बागेश्वर धाम के बाबा पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का एक वीडियो काफी वायरल हो रहा है। इस वीडियो में बाबा बागेश्वर ने लोगों से मतदान करने की अपील की है। बाबा बागेश्वर मध्य प्रदेश वासियों से कह रहे हैं कि उन्हें सारे काम छोड़कर आज वोट करने जरूर जाना चाहिए। वोट देकर लोकतांत्रिक सरकार बनाने की अपील की है। दिल्ली की हवा और भी जहरीली होती जा रही है। राजधानी की एयर क्वालिटी अब गंभीर प्लस श्रेणी श्रेणी के करीब पहुंच गई है। प्रदूषण को रोकने के लिए शुक्रवार को पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने आगामी दिनों में दिल्ली की एयर क्वालिटी को लेकर नया अपडेट दिया है। पर्यावरण मंत्री ने बताया कि बढ़ते वायु प्रदूषण के मद्देनजर दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने नियमों को लागू करने और प्रदूषण की निगरानी में सहायता के लिए एक विशेषज्ञ कार्य बल का गठन किया है। छह सदस्यीय एसटीएफ विभिन्न विभागों के साथ समन्वय करे और खराब एक्यूआई से निपटने के लिए रिपोर्ट संकलित करने जैसे अनेक कार्य करेंगे। इसके साथ ही ये भी समीक्षा की गई है कि किस विभाग ने अभी तक क्या कार्रवाई की है। विश्व कप 2023 का फाइनल 19 नवंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। इस महामुकाबले को देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचने वाले हैं। पीएम मोदी के अलावा गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहेंगे। इतना ही नहीं, इस फाइनल मैच के लिए ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज और डिप्टी पीएम रिचर्ड मार्ल्स को भी न्योता भेजा गया है। हालांकि अभी दोनों के कंफर्मेशन का इंतजार किया जा रहा। प्रधानमंत्री Narendra Modi voice of global south summit का संबोधित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दूसरे voice of global south summit के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए कहा, हमने जनवरी में पहली बार वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ का आयोजन किया। भारत के विभिन्न राज्यों में 200 से अधिक जी बीस बैठकें हुई। हमने ग्लोबल साउथ की प्राथमिकताओं को प्रमुखता दी। उन्होंने आगे कहा कि परिणाम स्वरूप ग्लोबल साउथ के विषयों को नई दिल्ली लीडर्स डिक्लेरेशन में शामिल किया गया और हम सभी की सहमति प्राप्त करने में सफल रहे। मैं उस ऐतिहासिक क्षण को नहीं भूल सकता जब भारत के प्रयासों से अफ्रीकी संघ को जी बीस की अस्थायी सदस्यता मिली थी। ग्लोबल मार्केट और एशियाई बाजारों में कमजोर संकेतों के बीच घरेलू बाजार में शुक्रवार को शुरुआती कारोबार में गिरावट आई। बाद में कारोबार उतार चढ़ाव के बीच जारी रहा। बीएसई को 30 शेयरों वाला सेंसेक्स तीन सौ बयालीस दशमलव सात चार अंक गिरकर पैंसठ हजार छह सौ उनतालीस दशमलव सात चार पर आ गया। निफ्टी सत्तानवे दशमलव सात पांच अंक फिसलकर उन्नीस हजार छह सौ सड़सठ दशमलव चार पांच पर रहा। इसके बाद दोनों बाजारों में भारी अस्थिरता के बीच कारोबार उतार चढ़ाव भरा रहा। सेंसेक्स की कंपनियों में एक्सिस बैंक, भारतीय state bank, Bajaj finance, Bajaj Finserv, HDFC bank और आईसीआईसीआई बैंक के शेयर नुकसान में रहे। मुंबई महानगरपालिका के आयुक्त को बीएमसी के माध्यम से मुंबई शहर और उपनगरों के सभी रेलवे स्टेशनों पर शौचालय की सफाई करने का निर्देश मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने आज यहां दिया। वर्षा आवास पर हुई बैठक में मुंबई शहर में साफ सफाई और प्रदूषण को लेकर विस्तार से चर्चा हुई। इस अवसर पर मुंबई के रेलवे स्टेशनों के शौचालयों को लेकर भी चर्चा हुई थी। मुख्य सचिव मनोज सौनिक, मनपा आयुक्त I S चहल, नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव के एच गोविंदराज और मनपा के अतिरिक्त आयुक्त डॉक्टर सुधाकर शिंदे उपस्थित थे।
राज्य के करीब चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा जल्द मिलने की उम्मीद है। इसके लिए नियमावली को शिक्षा विभाग ने अंतिम रूप दे दिया है, जिस पर राज्य सरकार से मंजूरी लेने की तैयारी है। शीघ्र इस पर मुहर लगने के आसार है। सरकार की मंजूरी के बाद नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा लेकर उत्तीर्ण होने वालों को राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा। इसके बाद उन्हें बिहार लोक सेवा आयोग से बहाल शिक्षकों के समतुल्य वेतनमान और अन्य सुविधाएं मिलने लगेंगी। चार साल के स्नातक डिग्री वाले छात्रों को एक साल की पीजी डिग्री हासिल करने की अनुमति दी जा सकती है। पीजी पाठ्यक्रमों पर यूजीसी मानदंडों के मसौदे के अनुसार सभी पीजी छात्र विषयों को बदलने या ऑफलाइन, दूरस्थ, ऑनलाइन या हाइब्रिड सहित सीखने के अन्य विकल्प भी चुन सकते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने पीजी पाठ्यक्रमों के लिए एक मसौदा पाठ्यक्रम तैयार किया है, जिसे जल्द ही सार्वजनिक किया जा सकता है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में की गई सिफारिशों के अनुसार शोध के साथ ऑनर्स, ऑनर्स के साथ चार साल का स्नातक कार्यक्रम पूरा करने वाले छात्रों के लिए एक साल का मास्टर डिग्री कार्यक्रम हो सकता है। भारतीय रेलवे अगले चार से पांच वर्षों में तीन हजार नई ट्रेनें शुरू करने की योजना बनाई जा रही है, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है। इसे समायोजित करने के लिए और अधिक ट्रेनों की जरूरत है। इसके अलावा मंत्रालय यात्रा में लगने वाले समय को कम करने के लक्ष्य पर भी काम कर रही है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने गुरुवार को इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि नई ट्रेनें शुरू से दो हज़ार सत्ताईस तक वेटिंग टिकट का झंझट खत्म हो जाएगा और सभी को कंफर्म टिकट मिलेगा। वनडे विश्व कप 2023 के दूसरे सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को हराकर फाइनल में प्रवेश किया है। फाइनल में ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला उन्नीस नवंबर को भारतीय टीम के साथ होगा। बता दें कि ऑस्ट्रेलिया ने वनडे विश्व कप के फाइनल में आठवीं बार जगह बनाई है, जबकि पांच बार कंगारू टीम इस खिताब को अपने नाम कर चुकी है। वहीं अब ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस ने फाइनल मुकाबले से पहले टीम इंडिया को जिताया है और कहा है कि अब टीम इंडिया से फाइनल मुकाबला खेलने के लिए बेकरार है। उत्तर प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए राज्य सरकार लगातार इस ओर ध्यान दे रही है। एक ओर जहां विद्यालयों में शिक्षा व्यवस्था सुचारू रूप से हो सके और अध्यापक स्कूलों में उपस्थित रहे, उसके लिए बेसिक शिक्षा विभाग में कार्यरत टीचरों की ऑनलाइन अटेंडेंस की व्यवस्था की गई है। वहीं छात्रों की भी उपस्थिति स्कूलों में सुनिश्चित करने के लिए अहम कदम उठाया जा रहा है। देश के वरिष्ठ हिंदी साहित्यकार सेरा यात्री का आज सुबह निधन हो गया। उन्होंने गाजियाबाद के कवि नगर में अपने घर पर अंतिम सांस ली। सेरा यात्री का अंतिम संस्कार हिंडन शमशान घाट पर अपराह्न तीन बजे हुआ। वह कुछ समय से बीमार थे। यह जानकारी उनके परिजनों के करीबी एडवोकेट प्रवीण ने दी। उन्होंने करीब अठारह कथा संग्रह, तैंतीस उपन्यास, दो व्यंग्य संग्रह लिखे। इसके अलावा एक कथा संग्रह और स्मरण कृति का संपादन किया। सीमावर्ती जिला होने के बावजूद पराली प्रबंधन करने एवं प्रदूषण पर नियंत्रण करने हेतु एसएईएल कंपनी की विशेष पहल के अंतर्गत नॉर्वे के विदेश मंत्रालय के अंतर्राष्ट्रीय विकास मंत्री एनी बीथ ट्विनर रैम के नेतृत्व में विशेष प्रतिनिधिमंडल ने वीरवार को फिरोजपुर में पराली से बिजली बनाने के एसएईएल प्लांट का दौरा किया। इस दौरे के दौरान प्रतिनिधिमंडल ने पराली से बिजली बनाने की प्रक्रिया के बारे में विस्तार से जानकारी ली। उन्होंने भारत और पंजाब सरकार द्वारा पराली से बिजली बनाकर प्रदूषण रोकने के लिए किए जा रहे प्रयासों की सराहना की। विजय थलापति साउथ के वो सुपरस्टार हैं जिनकी फिल्में रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर छा जाती है। ऐसे में जब उन्नीस अक्टूबर को उनकी फिल्म लियो थिएटर्स में रिलीज हुई तो बॉक्स ऑफिस पर धूम मच गई। फिल्म लियो विजय के अब तक के करियर की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई और अब इसने तमिलनाडु में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म का रिकॉर्ड अपने नाम कर दिया है। विजय थलापति के लियो ने जहां घरेलू बॉक्स ऑफिस पर चार सौ सत्रह करोड़ रुपए कमाए थे, तो वहीं सिर्फ तमिलनाडु में ही लियो ने उनतीस दिन में दो सौ तीस करोड़ रुपए का कारोबार कर लिया। ऐसा करके लियो ने तमिलनाडु की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली टॉप दस मूवीज की लिस्ट में जगह बना ली है।
हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके पसंदीदा एक्टर कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।